Hello friends, welcome to Gargi classes. Editorial discussion के अंदर अपने इंपॉर्टेंट इश्यूज़ को जब अपन पिक करते हैं तो ये देखा जाता है कि कौन-कौन से इश्यूज़ अभी रिसेंट टाइम में हाईलाइटेड रहे और जो डिस्क्रीटली कैसे अपन कवर कर सकते हैं जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अपन शॉर्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड कर सकें, ये हमारा टारगेट रहता है। तो आज का अपना टॉपिक जो रहेगा वो है Locust Attack. लॉकस्ट मतलब होता है टिड्डे, ठीक है। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि इस तरीके का क्लाउड आपके आसपास से फ्लाई कर रहा था। जयपुर में तो मैंने देखा, पर हो सकता है आपने भी नोटिस किया हो, और वेस्टर्न राजस्थान में तो बहुत ज़्यादा। और ये देखो इस तरीके से ये वेजिटेशन को कैसे लॉस कर देते हैं। अगर ग्रीन वेजिटेशन, ग्रीन कवर कहीं पे भी मिलता है तो उसको पूरा लॉस कर देते हैं। अगर कोई क्रॉपिंग पैटर्न इनको दिखता है, कहीं खेत दिखता है, तो खेतों के अंदर भी ये सारा का सारा स्वॉर्म बैठ जाता है। ये करोड़ों की तादाद में होते हैं एक साथ, और फिर ये क्या करते हैं, एक साथ धीरे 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 करते करते पूरे खेत को डैमेज कर सकते हैं, बड़े से बड़े को। ओके, तो आज का ये अपना एक इंपॉर्टेंट इशू रहेगा जो R A S, R P S C mains, pre interview तीनों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। साथ में आप अदर एग्जाम्स के लिए भी देखो ऑल ओवर इंडिया, तो उनके लिए भी ये टॉपिक कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लो, जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलते रहें। सबसे पहले अपन इंट्रोडक्शन देखते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों है ये लॉकस्ट का अटैक। बेसिकली अभी रिसेंट टाइम में ये देखा गया है कि लगभग लगभग dozens of countries of Asia और अफ्रीका, एशिया और अफ्रीका के अंदर लगभग लगभग 12 से ज़्यादा कंट्रीज़ ऐसे हैं जहां पर Locust Attack देखा गया। और Locust Attack इस तरीके से देखा गया है कि वो पूरे के पूरे स्वाम, मतलब पूरे ग्रुप के अंदर हैं, करोड़ों की तादाद के अंदर एक साथ आए हैं, और जो कि इंडिया के अंदर भी पहले भी देखे जा चुके हैं, नाइनटीन सेवेंटीज़ में भी देखे गए हैं, नाइनटीन नाइन्टीज़ में भी देखे गए हैं, ठीक है। और इनका एक पैटर्न होता है कि हर लगभग लगभग 10 से 12 साल के बाद में इनका अटैक दिखाई पड़ता है, और ये एक पूरा पैटर्न होता है इनका, ठीक है। और एक बार अगर अटैक होता है तो कम से कम 3 से 5 महीने तक ये डोमिनेट करते हैं, ये भी एक इनकी सीक्वेंस रहती है। और अब की बार जो अटैक देखा गया है वो ऐसा रहा है कि जो हिस्टोरिकली जितनी बार भी अटैक हुआ है इन लोकस्ट स्वार्म्स का, उन एरियाज़ में भी इनका अटैक हुआ है, जैसे सिटीज़ के अंदर, जयपुर जैसी सिटीज़, ओके। आप इधर जाओ यूपी की तरफ, आगरा वाली तरफ, वहाँ पर भी है। एमपी में भी आप देखोगे तो एमपी में भी बहुत सारी सिटीज़ पे, और एमपी से अभी महाराष्ट्र की तरफ भी ये लोकस्ट स्वॉर्म डायरेक्शन ले चुका है, उधर भी जा रहा है, विदर्भ की तरफ, विदर्भ जहाँ नागपुर लोकेटेड है। तो लोकस्ट बेसिकली होते क्या है, आपने ग्रास होपर्स देखे होंगे, पर उन ग्रास होपर्स के क्या होते हैं, आपने टिड्डे की अगर मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाऊँ तो उनके ये जो उठे हुए जो एंटेनाज होते हैं वो थोड़े बड़े होते हैं, जबकि लोकस्ट के आप देखोगे तो वो होते हैं शॉर्ट हॉर्न, ठीक है। और इनकी स्पीड ये होती है कि लगभग लगभग एक दिन के अंदर अगर ये फ्लाई करते हैं तो डेढ़ सौ किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो तो अफ्रीका और एशिया के कितने कंट्रीज़ को इन्होंने पिछले यूँ कह सकते हैं कि पचास दिनों के अंदर अंदर कितना कवर किया और कितना क्रॉप डैमेज इन्होंने किया होगा। तो ये था अपना कंटेक्स्ट। और एक यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ओरिजिन जो हुआ ये लोकस्ट स्वार्म को, वो कहाँ पे हुआ, Horn of Africa. Horn of Africa में अगर मैपिंग के हिसाब से देखें तो कौन कौन से कंट्रीज आते हैं, सोमालिया, इथियोपिया, जिबूती और एरिट्रिया, ये चार कंट्रीज आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, आप याद रखना। ओके, तो यहाँ से ये पहुँचे एशिया में, इधर अरेबियन पेनिनसुला में, और अरेबियन पेनिनसुला से फिर पहुँच गए कहाँ पे, मेनलैंड एशिया में, जहाँ पे ईरान, ईरान से फिर पाकिस्तान से होते हुए फिर अभी इंडिया में। और यहाँ इंडिया के अंदर भी लोकेशन जो फर्स्ट ट्रेस की गई वो थे बाड़मेर और जैसलमेर वाला रीजन, साथ में गंगानगर वाला रीजन, ये भी जो कि राजस्थान में लोकेटेड है, वहाँ पर इनको ट्रेस किया गया। ओके, लोकस्ट बेसिकली होते क्या हैं, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया, ये शॉर्ट हॉर्न ग्रास होपर्स होते हैं जो कि उसी फैमिली से बिलोंग करते हैं जिससे ग्रास हॉपर जो अपने नॉर्मल टिड्डे देखे होंगे उन, उन्हीं की फैमिली से बिलोंग करते हैं। कौन सी इस, उस फैमिली का नाम है, एक्रीडिडाई। कौन सी है, एक्रीडिडाई, ठीक है, जो कि इकलौती ऐसी ये स्पीसी है इस फैमिली की जो स्वॉर्म बनाती है। स्वॉर्म का मतलब होता है पूरा एक स्टॉर्म नहीं होता पूरा, उसकी तरह मतलब एक ग्रुप बनाती है बड़ा सारा मिलियंस के नंबर में, ठीक है। तो उस तरीके का ये इनकी खुद के फीचर होते हैं। अगर बेसिकली देखा आपने आपने देखा होगा कि ये जो टिड्डे जो होते हैं वो सॉलिटरी होते हैं। सॉलिटरी का मतलब अकेले रहना पसंद करते हैं, अकेले अलग अलग दिखते हैं। बट सर्कन सर्टेन सर्कमस्टांसेस मिल जाए, सर्टेन सर्कमस्टांसेस कैसी, जिनके अंदर मान लो पहले ड्रॉट आ गया और ड्रॉट के बाद में फिर आ गई क्या, रेनफॉल हो गया। रेनफॉल होने की वजह से वेजिटेशन अगर एक साथ इंक्रीज होता है तो उस केस में क्या हो जाता है, ये ग्रेगेरियस हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा वायलेंट होना शुरू हो जाते हैं और दूर दूर तक जाना शुरू कर देते हैं। इसकी वजह क्या होती है, सिंपल सी बात है कि अगर एक टिड्डा बहुत बड़े खेत में अगर एंटर हो गया तो वो अकेला कितना क्या डैमेज कर सकता है, ज़्यादा नहीं। पर उसी के कंपैरिजन में अगर सौ टिड्डे उस खेत में घुसते हैं तो उनके क्या हो गया, कंपटीशन। अब कंपटीशन अगर होता है तो कंपटीशन में तो दोनों पार्टीज़ को लॉस होता है, तो उस केस में क्या होता है, फिर ये वहाँ से फ्लाई करते हैं और दूसरी जगह जा कर के कहीं और अपना पेट भरने के लिए जगह ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से ये क्या होते हैं, बहुत ग्रेगेरियर हो ग्रेगेरियस हो जाते हैं और दूसरे जगह पे भी डैमेज करना शुरू कर देते हैं। टेक्सोनॉमिकली अगर अपन देखें तो इनका और नॉर्मल ग्रास होपर्स का ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, बट इनके अंदर एक क्वालिटी होती है जो स्वॉर्म बना लेते हैं, वो भी इमीडिएटली सूटेबल कंडीशंस मिलते हैं, इतना नहीं कि ज़्यादा टाइम लगाए। क्योंकि अगर आप लोकस्ट की बात करो तो लोकस्ट लगभग लगभग तीन महीने के अंदर अपनी तीन महीने की लाइफ के अंदर तीन बार ब्रीडिंग करते हैं, और तीन बार ब्रीडिंग करते हैं तो अस्सी टू नाइन्टी।
एग्स देते हैं। अब आप देख लो, एक लोकस्ट, एक टिड्डा तीन महीने की अपनी पूरी लाइफ में तीन बार ब्रीडिंग करता है और अस्सी से नब्बे अंडे देता है, और ये अस्सी से नब्बे अंडे फिर वापस नए बच्चे फिर बाद में एडल्ट होकर के यही रिपीट करेंगे। तो अपन समझ सकते हैं कि लगभग लगभग तीन महीने में कितना ज़्यादा मिलियंस एंड बिलियंस के अंदर इनका नंबर इंक्रीज हो सकता है। बट वो डिपेंड किस पे करता है, अगर इनको सूटेबल कंडीशन मिल जाए। बेसिकली ये जो ग्रास होपर्स होते हैं या फिर टिड्डे होते हैं, अगर ये सॉलिटरी जो इनकी टेंडेंसी रहती है, अकेले रहने की जो टेंडेंसी होती है, उस केस के अंदर तो क्या होता है कि ज़्यादा कोई नुकसानदायक नहीं होते, क्योंकि नंबर्स में अगर ये कम होंगे तो डैमेज भी कम करेंगे, तो इकोनॉमिक थ्रेट इतना ज़्यादा नहीं होता। किस कंडीशन में? जब इनके नंबर्स कम हैं। और अगर ये ही स्वॉर्म में कन्वर्ट हो गए तो उस केस में क्या हो जाता है, स्वॉर्म में कन्वर्ट होते ही आपके ये डैमेज करना शुरू कर देते हैं जो भी खेत हैं, जो भी ग्रीन कवर इनको मिलता है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये कौन सी कंडीशन है जिसके अंडर में ये स्वॉर्म में कन्वर्ट होते हैं। देखो, ड्रॉट हो, सूखा पड़ गया और सूखे के जस्ट बाद में रैपिड अगर रेनफॉल हो जाए तो इनके दिमाग में सेर, सेरोटोनिन करके एक सब्सटेंस होता है, वो क्या बढ़ जाता है और उससे इनके ब्रेन में एक ट्रिगर दबता है, और उस ट्रिगर की वजह से फिर ये अबंडेंटली मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्रीडिंग करना शुरू कर देते हैं, और ब्रीडिंग करने की वजह से ही ज़्यादा मात्रा हो गई तो वहाँ पर रिसोर्सेज कम हो गए, तो वो टेंडेंसी बन जाती है कि ये नोमेड हो जाते हैं, मतलब ये माइग्रेट करना शुरू कर देते हैं, माइग्रेटरी हो जाते हैं। जैसा कि अपन ने मैप में देखा, अफ्रीका से किस तरीके से होते हुए फिर ये इंडिया में पहुंचा है, अफ्रीका से यमन, यमन से फिर बाद में ईरान, ईरान से पाकिस्तान, पाकिस्तान से इंडिया। इसमें यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि रीजंस क्या-क्या रहते हैं। इसमें इंडिया और पाकिस्तान का जो एक तरीके से डिस्प्यूट है और बायलैटरल कॉन्वर्सेशन नहीं होती है, तो उसमें पाकिस्तान ने कॉपरेट नहीं किया। नहीं, पाकिस्तान अगर बता देता कि भाई ऐसे ऐसे करके एक स्वॉर्म आ रहा है, अटैक हुआ है हमारे यहाँ पर भी, तो आप तो कम से कम प्रिवेंटिव अप्रोच अपनाओ, पर उन्होंने कोई ऐसा कॉपरेशन नहीं किया क्योंकि इनके बीच में कोई बायलैटरल कॉन्वर्सेशन नहीं होती। तो कहने का मतलब यहाँ पे हो गया पॉलिटिकल साइंस में या फिर इंटरनेशनल रिलेशंस में कभी इंडिया पाकिस्तान के रिलेशंस को भी एलाबोरेट करो तो लोकस्ट का एग्जांपल आप बहुत बढ़िया तरीके से दे सकते हो। ठीक है, ये जो पूरा एक बैंड था, बैंड का मतलब पूरा ग्रुप था लोकस्ट का, ये सारा का सारा रैपिडली एक जगह से दूसरी जगह मूव करने की कैपेसिटी रखता है। जैसे कि अपन ने देखा एक दिन में अगर ये मूव करते हैं तो लगभग लगभग 150 किलोमीटर्स पर डे की इनकी ट्रैवल डिस्टेंस कवरेज होती है। तो देख लो तीन महीने की इनकी लाइफ होती है खुद की, तो ये कितनी दूरी एक मतलब पूरे एक ज़िंदगी के अंदर ये ट्रैवल कर सकते हैं जब पूरे ग्रुप में होते हैं। ठीक है, और जैसे ही अपन देखें तो एडल्ट जो होते हैं वो पावरफुल फ्लायर्स होते हैं और वो ग्रेट डिस्टेंस तक भी कवर कर जाते हैं। और अभी तक आपने देखा वो सारे के लाइव अगर आपने देखा है तो वो क्या थे, मैक्सिमम एडल्ट थे। ठीक है, क्योंकि वही चीज़ है, छोटे हैं वो ज़्यादा दूरी ले नहीं सकते, वो वही बात है कि इस पर्टिकुलर जगह पे वो रुके, यहाँ पर ब्रीडिंग की। अब जो छोटे वाले जो होंगे, नए जो होंगे लोकस्ट, वो तो ज़्यादा दूर तक जा नहीं सकेंगे, बट यहाँ से जो एडल्ट बनेंगे वो यहाँ दूसरी जगह चले जाएंगे, फिर यहाँ यहाँ पर वो जाके और अंडे दे देंगे। इस तरीके से वो चलते रहते हैं। और आने वाले टाइम पे जब ये टिड्डे हैं छोटे वाले, ये एडल्ट हो जाएंगे तो ये दूसरा ग्रुप बना लेंगे। इस तरीके से क्या होता है, इनके बैंड बनते चले जाते हैं और आगे से आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं। अब बात करते हैं इंडिया के अंदर जो ट्रेसिंग हुई है वो किस तरीके से। देखो, सबसे पहले 11 अप्रैल 2020 को ये देखा गया था और इसके अंदर एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंदर लोकस्ट वार्मिंग ऑर्गेनाइजेशन LWO, इसने ये बताया कि राजस्थान के श्री गंगानगर और जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकस्ट का अटैक नोटिस किया गया है। ये कोई एबनॉर्मल कंडीशन नहीं है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, लोकस्ट का अटैक प्रीवियसली बहुत बार हो चुका है, पर हाँ हर बार क्या होता है कि गवर्नमेंट पहले से अलर्ट रहती है तो कुछ ना कुछ प्रिवेंटिव स्टेप्स ले लेती है तो अपन बच जाते हैं। बट इस टाइम पे क्या हुआ, जैसा मैंने बताया, कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक, लापरवाही गवर्नमेंट की और पाकिस्तान और अदर स्टेट अदर कंट्रीज़ के साथ में थोड़ा कॉपरेशन कम, सब केवल कोविड नाइन्टीन में पागल हुए हुए थे, इसलिए ये लोकस्ट का अटैक भी क्या हो गया, हाईलाइटेड हो गया। इस तरीके से ये सारा का सारा स्वाम, नहीं तो कुछ ना कुछ ट्रीटमेंट डेफिनेटली गवर्नमेंट करती, चाहे वो ऊपर से केमिकल डालते या फिर इनको जो भी बायो ट्रीटमेंट जिनको बोलते हैं, जैसे कौवे हो गए या फिर ये जो ईगल होते हैं इनको छोड़ दिया, कैसे भी करके, क्योंकि ये भी तो हंट करते ही हैं इनका, तो वो बहुत सारे तरीके हो सकते थे। बट क्या हुआ, ये सारा का सारा एक ही चीज़ पे फोकस हो गया। हर चीज़ की बीमारी का वजह एक ही चीज़ समझ ली गई, क्या, कोविड नाइन्टीन। और इस वजह से क्या हो गया, इन चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया गया और ये अटैक जो है वो ऐसी जगह पर भी पहुंच गया जहां पर आज तक नहीं पहुंचा, जैसे सिटीज़ के अंदर, जैसा ऑलरेडी अपन डिस्कस कर चुके हैं। पाकिस्तान बॉर्डर के ऊपर इनको देखा गया था जुलाई और अक्टूबर के टाइम पे। ये और बता दूं मैं आपको, 2019 में वेस्टर्न राजस्थान और गुजरात पर भी इनका अटैक देखा गया, बट वहाँ पर क्या था कि आपने ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर दिया या फिर उनकी क्या होती है एक लाइफ लाइन होती है, वहाँ तक आकर वो ख़त्म हो गए थे। तो ये एक तरीके के स्वॉर्म ऐसा नहीं है कि अभी रिसेंट टाइम में अभी देखा गया हो फर्स्ट टाइम, ठीक है, 2019 में भी देखा गया है और फर्स्ट टाइम देखा गया है 1997। मतलब पहले तो मैंने बताया नाइनटीन सेवेंटीज़ में हुआ, फिर नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टीज़ में हुआ और फिर इसके बाद में आप अब देख रहे हो नाइनटीन सॉरी टू थाउजेंड ट्वेंटी। मैंने जो एक फ्रीक्वेंसी बताई थी आपको अभी, कितनी, 10 से 12 साल, ये 10 से 12 साल नहीं, लगभग लगभग 30 साल का होता है ये फ्रीक्वेंसी, ठीक है, लगभग लगभग 30 साल का। तो 70 से लगभग 2000 वाले दशक में आ गए तो लगभग 30 साल का गैप है। फिर आप 2000 से 20 वाले के अंदर अब 1990 वाले दशक से और आगे जाओगे तो लगभग लगभग 25 से 30 साल का गैप आपको मिल जाएगा। और बाकी छोटे मोटे तो ये अटैक ऐसे देखे ही जा सकते हैं। बट इसकी कंडीशन क्या है, हुआ क्या था लास्ट टाइम, लास्ट ईयर, कि इंडियन मटेरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है आईएमडी है, उन्होंने ये बताया था कि अब की बार एल नीनो है। एल नीनो का मतलब एक ये ज्योग्राफिकल क्लाइमेटिकल क्लाइमेटोलॉजिकल एक इवेंट है जिसके अंदर क्या होता है, इंडिया के अंदर रेनफॉल कम होती है। तो इंडिया के अंदर रेनफॉल कम होती है तो उसी की वजह से वही इफेक्ट क्या देखा जाता है, ईस्टर्न अफ्रीका के अंदर भी देखा जाता है कि वहाँ पर भी रेनफॉल कम मिलेगा। बट हुआ क्या, लास्ट ईयर रेनफॉल एक्सेस में हुआ है, जैसा कि बाढ़ आई थी बहुत सारे स्टेट्स के अंदर, सेम इवेंट हुआ अफ्रीका के अंदर। तो आपने ड्रॉट एक्सपेक्ट किया, दैट मीन्स कि आपने क्या बताया कि वहाँ पर टेम्परेचर राइज हो रहा था, तो टेम्परेचर राइज की कंडीशन हो गई तो ड्रॉट वाली कंडीशन। फिर अचानक से रेनफॉल इंक्रीज हो गया तो उस कंडीशन में क्या हो गया, ये जो लॉकस्ट का जो स्वॉर्म है ये क्रिएट हो गया और उन्होंने माइग्रेटरी टेंडेंसी अडॉप्ट कर ली और उसकी वजह से ये क्या हो गया, ये अटैक हुआ। तो अल्टीमेटली क्या हो गया, इसकी वजह क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज इसकी वजह हो गई कि आपने प्रिडिक्ट तो क्या किया कि क्या होने वाला है, बट हुआ क्या वो अलग ही हो गया। ठीक है, इस तरीके से लॉकस्ट को हिस्टोरिकली जहाँ जहाँ देखा गया है उसके अलावा राजस्थान के जयपुर के अंदर भी देखा गया है, नॉर्मली वेस्टर्न राजस्थान में देखा गया है, पर मध्य प्रदेश को ग्वालियर में भी देखा है, मुरैना में भी देखा है, श्योपुर में भी देखा गया है, मतलब सिटीज़ के अंदर भी इनको नोटिस किया गया है। और अब ये विदर्भा रीजन महाराष्ट्र में ऑलरेडी जा चुके हैं, जैसे अमरावती, नागपुर, वर्धा वाला रीजन, ठीक है, जो विदर्भ वाले रीजन में महाराष्ट्र, तेलंगाना और साथ में कौन सा थोड़ा बहुत एरिया आंध्र प्रदेश का आ जाता है, उधर भी ये डायरेक्शन कर चुके हैं। ठीक है, इनकी जो एक तरीके से ही देखा जाए इनकी स्पीड जो होती है उसको असिस्ट किया गया है जो विंड्स चल रही हैं, हवाएं जो चल रही हैं, मान लो लोकस्ट की ये स्वॉर्म की डायरेक्शन ये है फ्लो होने की, और इधर से ही हवा इनकी पीछे से आ रही है एयर, तो ये क्या करेगी, एयर फ्लो इनको और सपोर्ट करेगी। तो अगर ये एक दिन के अंदर डेढ़ सौ किलोमीटर जा सकते हैं तो हवा के सपोर्ट से दो से तीन किलोमीटर पर आवर के हिसाब से भी अगर हेल्प करे तो ये आराम से दो सौ किलोमीटर तक की डिस्टेंस कवर कर जाएंगे पूरे दिन के अंदर। तो इस तरीके से क्या हो गया, ये सारा का सारा प्रॉब्लम क्या हो गई कि एक पूरी सिचुएशन क्रिएट हो गई। ठीक है, ड्रॉट, रेनफॉल, एयर का डायरेक्शन में फ्लो होना, मतलब डिफरेंट कंट्रीज़ के बीच में कॉपरेशन नहीं होना, कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक जिसकी वजह से पूरे पूरा वर्ल्ड उसी में उलझा पड़ा है, वो सारी चीज़ें इसको हेल्प कर गई। ठीक है, अब मध्य प्रदेश से जब ये माइग्रेट कर रहे हैं महाराष्ट्र की तरफ तो उधर कोई इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है इनको कंट्रोल किया जा सके, क्योंकि अभी क्या चल रहा है, देखो रबी की फसल काटी जा चुकी है, इसकी हार्वेस्टिंग हो चुकी है, और अभी क्या है, जायद की फसल अपन लगा सकते हैं, पर जायद की फसल ऑप्शनल होती है, इतना कोई ज़रूरी नहीं है लगाए ही, बट जो रबी की मेन जो मेजर क्रॉप है उसका हार्वेस्टिंग हो चुकी है। अब खरीफ की जो आएगी उसकी बुआई होगी लगभग जुलाई के अंदर शुरू हो जाएगी, तो उस टाइम पे, उस टाइम तक अगर इनको ट्रीट कर दिया गया तो बहुत ही आसान रहेगा। बट अगर ट्रीट नहीं किया, जैसा कि मैंने बताया था कि इनकी थ्री मंथ लाइफ साइकिल होती है, तो उसके अंदर एट्टी टू नाइन्टी अगर ये एग्स देते हैं तो ये 80 टू 90 आने वाले 2 से 3 महीने के अंदर क्या करेंगे, ये एडल्ट बन जाएंगे और ये एडल्ट बन करके और अंडों को देंगे। तो इस तरीके से ये पूरा चेन साइकिल चलता रहेगा और ये पूरा का पूरा ग्रेगेरियस एटीट्यूड अपना करके पूरा डैमेज कर देंगे आने वाली खरीफ वाली फसल को। तो वो एक कहीं ना कहीं टेंशन की चीज़ है। तो इसलिए इन जो पूरे स्वॉर्म्स हैं इनका ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ रही है। जैसा मैंने बताया कि रबी क्रॉप ऑलरेडी हो गई तो इतना ज़्यादा आपकी बार तो लॉस है नहीं, पर फिर भी ग्रीन कवर जितना था उसको इन्होंने डैमेज कर दिया है और ये बहुत बुरे तरीके से डैमेज करते हैं। ये चीज़ मैंने आपको बताई कि 80 से 90 एग्स देते हैं 3 बार, समझ रहे हो, 80 से 90 एक बार में देते हैं और 3 बार ये 3 महीने की लाइफ में, तो काउंट कर लो आप कितने दे सकते हैं, 80 3 8 या 24, और इसको आप 3 महीने से और मल्टीप्लाई कर लो, ये इतनी लाइफ जिएंगे और आगे मल्टीप्लाई कर लो, मतलब 240 अंडे तो डेफिनेटली एक, एक एडल्ट देगा ही, ठीक है, 240 अंडे। अब ये 240 जो हैं खुद भी एडल्ट बनेंगे तो वो भी देख लो, आप मल्टीप्लाई करते जाओ भाई, 240 को 240 से समझ में आ जाएगा कितना हो जाएगा। तो लगभग लगभग क्या हो जाएगा, एक्सपोनेंशियल इंक्रीज होगा, जो कि इस पर्टिकुलर स्वॉर्म की अगर कैलकुलेशन करें तो पर स्क्वायर किलोमीटर पे 80 टू 40 मिलियन हो जाएगी। मतलब 1 स्क्वायर किलोमीटर वाले एरिया के अंदर इनकी पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी, 40 टू 80 मिलियन। तो लगभग लगभग अगर मान लो 10 स्क्वायर किलोमीटर एरिया को भी कवर कर लिया तो आप देख लो 400 से 800, लगभग 1 बिलियन, कितना इंडिया की पॉपुलेशन जितना तो केवल 3 महीने में हो जाता है भाई, ठीक है, कुछ टाइम के अंदर अंदर, ओनली 3 मंथ साइकिल के अंदर अंदर ही। ये जो लोकस्ट है, ये मैंने ऑलरेडी ये सारा पैटर्न बता दिया, ये भी हो गया अपना, ये भी हो गया। और इंडिया के अंदर जो ट्रीटमेंट किया जा रहा है वो देखो, देखा जाता है एक तो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा, पहली चीज़। दूसरा, इसमें अपन इंसेक्टिसाइड्स भी स्प्रेड करते हैं। मान लो यहाँ पे लोकस्ट का पूरा स्वॉर्म है तो आप ऊपर से जाओगे प्लेन से या हेलीकॉप्टर से जाकर के यहाँ पे इंसेक्टिसाइड अगर स्प्रे कर दोगे तो इनके ऊपर ये इंसेक्टिसाइड गिरने से ये डेड हो जाएंगे, नीचे गिर जाएंगे, मर जाएंगे। तो एक ये ट्रीटमेंट होता है। इसके अंदर इंडिया ऑलरेडी कर रहा है, बट इसके अंदर यूके की भी इंडिया हेल्प लेता है, क्योंकि एक स्पेसिफिक टाइप की मशीन चाहिए होती है, वो अपन यूके से मांगते हैं, जो इंडिया के पास में अभी 50 तो अवेलेबल है, बट और रिक्वायरमेंट हो, इतने ज़्यादा बड़े स्वॉर्म के अलग अलग बैंड आ जाए, मान लो कि 1 बिलियन का ये हो गया, दूसरे बिलियन का ये, तीसरे का ये, चौथे का ये, तो ये स्प्रेइंग मशीन जो है बड़ी बड़ी वो चाहिए होंगी, तो अलग अलग अपने को और ज़रूरत पड़ेगी तो यूके से इम्पोर्ट कर ली जाएगी। अब बात करते हैं कि क्या क्या मेजर्स लिए जा सकते हैं इनको कंट्रोल करने के। पहला है बायो। बायो कंट्रोल के अंदर क्या होता है, कोई भी प्रीडेटर जो इनके ऊपर खाए या पैरासाइट जो इनके ऊपर बैठ करके इनको बिल्कुल ख़त्म कर दे, यूज़ करके अपन लोकस्ट को लिमिट कर सकते हैं।
जैसे कि नेचुरल एनिमीज़ की इनकी बात करें तो क्रॉज हो गए, माइना हो गए, स्टार्लिंग हो गए, स्टॉक हो गए, बस्टर्ड हो गए, वल्चर्स हो गए, तो इनका अपन यूज़ करके क्या कर सकते हैं, इनको कैसे भी कंट्रोल कर सकते हैं। ऐसे ही लोकस्ट लोकस्ट वार्मिंग ऑर्गेनाइजेशन का रोल भी ये है कि दो कंट्रीज़ के बीच में कॉपरेशन हो और वो कॉपरेशन करके फिर अल्टीमेटली ये कंक्लूड कर दे कि हाँ जी पाकिस्तान में अगर अटैक हो गया है, ईरान में अगर अटैक हो गया है, तो अपन इनको कैसे भी करके कंट्रोल करें और एक कलेक्टिव कोऑपरेटिव स्टेप्स ले सके इंटरनेशनल कम्युनिटी बेसिस पे। एक ये तरीका है। तीसरा ये हो सकता है कि जो डेजर्ट के अंदर जो स्वॉर्म जनरेट होते हैं उनके ऊपर आप ऑर्गेनोफॉस्फेट का एक तरीके से क्या कर दो, छिड़काव कर दो ऑर्गेनोफॉस्फेट का एरियल माउंट से ऊपर हेलीकॉप्टर से इनके डाल करके, मतलब केमिकल ट्रीटमेंट हो गया, बायोलॉजिकल हो गया, ये कॉपरेटिव हो गया और ये क्या हो गया, केमिकल ट्रीटमेंट कर सकते हो। और इसी चीज़ के ऊपर आप और ज़्यादा रिसर्च अभी चल रही है कंटिन्यू और होनी भी चाहिए, जिसके अंडर में क्या करते हैं नॉन केमिकल कंट्रोल को भी अपन यूज़ कर सके, क्योंकि अगर आपने केमिकल उन पर स्प्रेड किया है तो लोकस्ट के साथ साथ में नीचे भी जो बायोडाइवर्सिटी है उसको भी तो लॉस हो ही सकता है ना, तो उसको भी अपने को प्रोटेक्ट करना, अपने को तो केवल लोकस्ट टारगेटेड ही काम करना है, लोकस्ट को ही हंट करना है, ठीक है। इस तरीके से ये काम किया जाता है जिसमें पैथोजेंस या फिर इंसेक्ट्स को अपन रेगुलेट कर सकें। ओके, तो ये मेजर्स हैं, मेजर किस तरीके से अपन क्या क्या स्टेप ले सकते हैं और लोकस्ट के अटैक को रोक सकते हैं। अब बात करते हैं कंक्लूजन की। देखो क्लाइमेट चेंज की वजह से ये लोकस्ट का अटैक हुआ है और डेवलपिंग कंट्रीज़ के ऊपर तो वैसे भी देखा जाए तो कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज वैसे ही बहुत ज़्यादा अटैकिंग हो रहा है। जैसे कि चाहे फ्लड आए, इंडिया की बात कर लो अपने, तो डेवलपिंग कंट्रीज़ की बात करें, फ्लड आ गई तो फ्लड के ऊपर आपके सामने पहले तो चैलेंजेस की बात कर लेते हैं। क्या है डेवलपिंग कंट्रीज़ के challenges? Poverty, lower literacy rate, lower life expectancy, ठीक है, लाइफ स्टैंडर्ड वो है वो भी वीक है, लाइफ स्टैंडर्ड भी, हैप्पीनेस भी कम है, मतलब इतने सारे चैलेंजेस आप इनको फेस कर रहे हो, इतने में क्लाइमेट चेंज एक नई आ गई। अब इस क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या हो रहा है, फ्लड्स आ रही हैं तो क्रॉप डिस्ट्रॉय हो रही है, बरसात कम हो रही है तो ड्रॉट पड़ रहा है तो उसकी वजह से फेमीन आ रहा है, फेमीन की वजह से वैसे ही माल न्यूट्रिशन हो रहा है, माल न्यूट्रिशन की वजह से लोग वैसे ही वीक हो रहे हैं तो एजुकेशन लेवल भी डाउन हो रहा है, तो वो अल्टीमेटली इकोनॉमी को भी ख़त्म कर देता है। तो ये पूरा एक विशियस साइकिल बोल आ, हाँ, विशियस साइकिल चलता है जिसकी वजह से ये सारा का सारा डैमेज चलता रहता है। और इसके लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो तो वैसे ही बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हैं, जैसे चाहे पाकिस्तान हो चाहे इंडिया हो, दोनों के दोनों कंट्रीज़, या फिर ईरान हो, ये डेवलपिंग कंट्रीज़ है, एडवांस कंट्रीज़ नहीं है बिल्कुल भी। तो कहने का मतलब ये है कि आप कैसे भी करके एक कलेक्टिव स्टेप इस तरीके से उठाओ जिससे कि ये वर्ल्ड कम्युनिटी पूरा एक साथ काम कर सके, कॉपरेशन रहे और साथ में डिसेंट्रलाइज्ड डिस्कशंस हों इनके अंदर, ऐसा नहीं कि कोई एक पर्टिकुलर एक पावर बन के रह जाए, ठीक है। और खेतों के हिसाब से ये तो हो गया कि अपन पूरा का पूरा इंटरनेशनल कम्युनिटी पे क्या काम किया जाए, बट साथ में आप क्लाइमेट चेंज के लिए जो सॉल्यूशंस हैं जिसके बेसिस पे अपन एग्रीकल्चरल आउटपुट को इंश्योर कर सकें, उन चीज़ों को भी आप डिप्लॉय करो, जैसे कि डिसेंट्रलाइज सोलर ड्रायर को आप यूज़ करो, जिससे कि एग्रो वैल्यू चेन में आप एडिशन प्रोवाइड कर सको। डिसेंट्रलाइज सोलर ड्रायर क्या होता है कि अलग अलग रीजन्स में आप क्या करते हो, खेत के चारों तरफ आपने ये लगा दिए, तो वो क्या करेगी, जैसे हार्वेस्टिंग सीजन जब आए ना, तो कहने का मतलब ये है कि अगर गेहूं की पूरी फसल को तैयार होने में अगर 120 से 130 दिन लगते हैं तो इसको आप रिड्यूस कर करके 80 टू 90 डेज़ ही कर दोगे तो भी क्या होगा, कहीं ना कहीं आपने टाइम रिड्यूस कर दिया। और रिड्यूस करने के लिए आपने क्या किया है, ये ड्रायर्स का यूज़ कर लिया, मतलब सुखाने वाले यूज़ कर दिए मशीन्स, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, आप जल्दी से हार्वेस्ट कर लोगे, तो ऐसे लोकस्ट के अगर अटैक इन फ्यूचर कुछ होते हैं या फिर खेत में अगर हार्वेस्टिंग हो चुकी है उसके बाद में चाहे ड्रॉट आए चाहे फ्लड आए, इतने कोई इशू नहीं रहती, मतलब कैसे भी करके फूड सिक्योरिटी इंश्योर हो सके, फार्मर्स की वेलफेयर इंश्योर हो सके, ये सारी चीज़ें अपन इंश्योर कर सकते हैं। और इसके साथ में क्या होता है, ये decentralise solar dryer agro value chain, agro value chain के अंदर डिसेंट्रलाइज सोलर ड्रायर अगर आप ऐड कर देते हो तो लगभग लगभग थर्टी टाइम्स मोर आप गेन कर सकते हो, जितना आप कर रहे हो उसका तीस गुना तक आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। और इसके साथ में आपको क्या फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी, फ्लेक्सिबिलिटी ऐसे कि आपको नेचर के अकॉर्डिंग या फिर जो सीजनल जो वेरिएशन होते हैं उनके ऊपर आपको डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। और जो भी अनप्रडिक्टेबल इवेंट्स हैं जैसे कि लोकस्ट स्वॉर्म, फ्लड्स, ड्रॉट, आप ये भी प्रोटेक्ट कर पाओगे। इससे अल्टीमेटली क्या होगा, एग्रीकल्चर ग्रोथ तो बढ़ेगी। तो ये था आज का अपना पूरा टॉपिक जिसमें अपन ने देखा कि लोकस्ट का अटैक क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्या टाइप, मतलब ये लोकस्ट होते क्या हैं, इनके बारे में समझने की कोशिश करी, इंडिया के ऊपर क्या इफेक्ट रहा है, क्या इसके मेजर्स लिए जा सकते हैं इनको ट्रीट करने के लिए, ठीक है। So thank you very much for watching this video.